वैसे कच्चे आलू से आपने दोस्तों कई तरह की चीज़ें बनाकर खाई है, पर अगर आपने एक बार इसको बना के खा लिया तो यकीन मानिए कच्चे आलू के तो आप फ़ैन हो जाएँगे और आपको रेस्टोरेंट का मज़ा आने वाला है। यहाँ पे मैंने आधा बड़ा चम्मच सरसों का तेल गरम किया है। इसमें मैंने कसूरी मेथी डाली एक चम्मच जितनी और दो पिंच जितनी मैंने अजवाइन डाली है। इसे हल्का सा भूनेंगे और उसके बाद में इसमें दो चम्मच जिससे दाल चावल खाते हैं ना, उससे हम दो चम्मच भर के बेसन डालेंगे, इसे भूनेंगे और उसके बाद में हम इसमें थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डालेंगे। बेसन बहुत ही अच्छे से भुन गया है, उसके बाद में हमें हल्दी का पाउडर डालना है ताकि हल्दी का पाउडर ज़्यादा ना जले। अब बेसन को ठंडा होने के लिए रख देंगे, फिर लेंगे हम यहाँ पे सब्जियाँ। तो सब्जियों में जो सबसे ज़्यादा लेना है वो है हमें आलू। तो मैंने दो बड़ी साइज़ के आलू लिए हैं, तकरीबन 300 ग्राम के आसपास ये आलू है और इन आलूओं को हमें छिलका निकाल के स्क्वायर शेप में काटना है। तो चौकोर चाहे तो आप चौकोर काट लीजिए, आप चाहे तो अपने हिसाब से कोई दूसरा शेप भी काट सकते हैं, गोल भी काट सकते हैं, पर मुझे लगता है अगर रेस्टोरेंट का आपको लुक चाहिए तो चौकोर ही काटना चाहिए। मैंने यहाँ पे सभी आलूओं को काट लिया और वो जो रफ टुकड़े हैं आलू के, उसे आप दाल के अंदर बॉईल कर लीजिए, बहुत ही टेस्टी सी दाल बनेगी। अब यहाँ पे मैंने सारी सब्जियों को स्क्वायर शेप में काटा है। जो जो रफ सब्जियाँ बची थी ना, उसको मैंने दाल में पका लिया था, शाम को फ्रिज में रख दिया था सब्जियों को। अब यहाँ पे सारी सब्जियाँ कट जाएगी, उसके बाद में हमें सबसे पहले आलूओं को बॉईल करना है। तो 90 परसेंट हमें आलूओं को बॉईल करना है। ऐसा ना हो कि चम्मच लगाते ही वो टूट जाए या फिर आ, मतलब मेसी मेसी हो जाए। बस आलूओं को बॉईल करने के लिए रख देंगे मीडियम आँच पे। फिर हम लेंगे हंग कर्ड। हंग कर्ड का मतलब होता है कि कपड़े में बांधा हुआ दही। डेढ़ कप दही को मैंने कपड़े में डाल दिया था, पूरा पानी निकल गया, गाढ़ा गाढ़ा दही बचा है। उसके अंदर हम भुना हुआ बेसन और साथ ही में कुछ मसाले हैं जैसे कि लाल मिर्च पाउडर है, धनिया पाउडर है और थोड़ा सा आठ दस काली मिर्च का पाउडर है और स्वाद के अनुसार काला नमक लेंगे। इसमें सिंपल नमक नहीं डालना है। चाट मसाला डाला है मैंने एक चम्मच और एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है। और अब बीच में देखिए मेरे जो आलू है ना, ये भी बहुत ही अच्छे से उबल गए थे, तो मैं पहले आलूओं को निकाल दूंगी। यहाँ पे आलूओं का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिएगा आप, ऐसा ना हो कि आलू ज़्यादा बॉईल हो जाए और फिर आपको वापस से आलू काट के उबालने पड़े। खटाई के लिए मैंने नींबू का रस लिया है, क्योंकि मेरा जो दही है वो एकदम ताज़ा था, सुबह मैंने रात को जमाया था, सुबह यूज़ किया है। तो आप इसमें खटाई के लिए नींबू का रस डाल दीजिएगा। मसाला बहुत ही अच्छे से बन गया है। तो अब इसमें और एक्स्ट्रा स्वाद के लिए मैंने थोड़े से धनिया पत्ती और पुदीने के पत्ते लिए हैं। इन्हें मोटा मोटा काटना है, ज़्यादा बारीक बारीक नहीं काटना है। कहीं कहीं पे बाइट आएगी तो मज़ा आएगा खाने में। अब देखिए यहाँ पे जो भी वेजिटेबल्स मैंने कट किए तीन तरह के, वो मैं डाल दूँगी, टमाटर, प्याज और शिमला मिर्च। इन्हें हम चम्मच से मिला सकते हैं, पर जब हम आलू डालेंगे ना, तब हमें हाथों का इस्तेमाल करना है। हाथों से बहुत ही प्यार से आराम से मिलाना है ताकि आलू टूटे नहीं। और उसके बाद में हमें इसे आ, मतलब कि जैसे टिक्का को पकाते हैं वैसे तवे पे पहले पकाएंगे और फिर उसके बाद हम इसे और भी अच्छा सा लुक देंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले मैं यहाँ पे इसे स्मोकी फ्लेवर देने के लिए एक अंगीठी का मैंने खीरा लिया है, उसके ऊपर घी डाल के रखा है, जिससे कि दस मिनट में मस्त हो जाएगा ये। अब धनिया पत्ती लिया है, जितना धनिया पत्ती है उसका आधा क्वांटिटी में हमें लेना है पुदीना पत्ती, साथ ही में हरी मिर्चें जितने तीखा पसंद करते हैं। उसके बाद मैंने लहसुन की कलियाँ ली है चार पाँच और काला नमक लिया। इस रेसिपी में काला नमक ही बेस्ट रहता है, सिंपल नमक डालना ही नहीं है। फिर मैंने यहाँ पे इसमें भुना हुआ जीरा डाला है, नींबू का रस डाला है और थोड़ा सा दही डाला है दो चम्मच के जितना। बिना पानी की ये जो चटनी है इसे आप सप्ताह भर स्टोर कर लीजिए, बिल्कुल ख़राब नहीं होती है। साथ ही इसे आप सैंडविच के लिए यूज़ कीजिएगा, मज़ा आ जाएगा आपको खाना खाने में। अब देखिए दस मिनट हो गए हैं तो हम इसे खोल के देखते हैं। हमारे मसालों में से बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है और अब हम इसे पकाना शुरू करेंगे। इसके लिए आपको लंबी वाली टूथपिक ले लेनी होगी जिससे कि टिक्का पकाते हैं, पर मेरे पास नहीं थी और वैसे भी वो जो अब यूज़ करते हैं ना तो वो टूट जाती है। तो मैंने क्या किया, जो मेरे पास सलाइयाँ थी ना स्वेटर बुनने की, वही ले ली है और उनको ही मैं यूज़ करके इस तरह से paneer tikka बनाऊंगी। तो पनीर तो नहीं था मेरे पास, थोड़ा कम ही था, तो मैं पनीर को आखिर में किस तरह यूज़ करना है वो मैं आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पे ये जो टिक्का है ये पूरा का पूरा इसके अंदर फील कर दूंगी, फिर इसे बटर के साथ सेकूंगी। घी और तेल के साथ नहीं, बटर के साथ सेकेगा, मज़ा आएगा खाने में। अब देखिए यहाँ पे इसे इस तरह से सेकना है, पर अगर आपके पास कोई टूथपिक वगैरह नहीं है तो आप क्या कीजिए, इस तरह से तवे पे डाल दीजिए थोड़ा सा बटर डाल के और धीमी आंच पे सेकिएगा। अच्छा सा बढ़िया सा सिक जाएगा ना, उसके बाद हम इसे अलट पलट करके चारों तरफ से सेक लेंगे। इन्हें तो दो साइड से सेकना है और इन्हें हमें चारों तरफ से सेकना है। पूरा सिक जाने के बाद में हमें इसे वो जो एक टेस्ट होता है ना रेस्टोरेंट वाला, वो वाला देने के लिए हमें इसे सीधा ही आग पे सेकना है। तो इस तरह से हम सेकेंगे तो एकदम वैसा वाला टेस्ट ही आएगा paneer tikka वाला। दोस्तों एकदम कम खर्चे में आपको मैंने रेस्टोरेंट का स्वाद दिया है। आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ प्लीज़ अपने रेस्ट रिश्तेदारों से शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए दोस्तों। तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।